नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका YouTube channel Vijesh agriculture में, जहां हम आपको खेती के नए नए तरीकों और फसलों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। आज हम बात करेंगे गेहूं की एक उन्नत किस्म के बारे में जो आपके खेतों में भरपूर पैदावार दे सकती है। DBW 303, जिसे करण वंदना के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप सोच रहे हैं कि इस साल कौन सी गेहूं की किस्म बोई जाए तो ये वीडियो आपके लिए है। DBW 303 न सिर्फ अधिक उपज देती है बल्कि यह रोगों के प्रति प्रतिरोधी भी है। आइए जानते हैं इसके लाभ, बुआई के सही तरीके और किन किन राज्यों में इसे बोया जाना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी उत्पादन क्षमता के बारे में। तो यह किस्म उच्च उत्पादन वाली है और इसकी औसत उपज 55 से 60 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक हो सकती है। अच्छी देखभाल और सही जलवायु में इसे पैंसठ से सत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज प्राप्त हो सकती है। पौधे की विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करें तो ये किस्म मध्यम ऊंचाई जैसे 90 से पंचानवे सेंटीमीटर की होती है, जिसे गिरने का डर बहुत ही कम रहता है। इसके दाने मध्यम आकार के रहते हैं और चमकदार होते हैं। फसल पकने की अवधि की बात करें तो DBW 303 सामान्यतः 140 से 145 दिन में पककर तैयार हो जाती है, जो इसे समय पर कटाई और बेहतर योजना में सहायक बनाती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो इसमें प्रमुख रोग जैसे पत्तियों की रस्ट, तना रस्ट और झुलसा रोग के खिलाफ अच्छी प्रतिरोधक क्षमता पाई गई है, जो इसे रोग मुक्त रखने में मदद करती है। मिट्टी की बात करें तो DBW 303 हर प्रकार की मिट्टी में उगाई जा सकती है, लेकिन दोमट और काली मिट्टी इसमें सबसे ज़्यादा परिणाम देती है। अगर राज्य की बात करें तो इसकी बुआई मुख्यतः उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार और हिमाचल प्रदेश इत्यादि राज्यों में DBW 303 गेहूं वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी DBW 303 गेहूं वैरायटी के बारे में पूरी जानकारी। ये गेहूं की किस्म आपको अधिक उपज और बेहतर रोग प्रतिरोधक क्षमता देकर आपके खेतों में समृद्धि ला सकती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Vijesh Agriculture को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।